हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ रेगुलर करंट अफेयर्स और एग्जाम अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में हम UPSSSC का जो प्रैक्टिस सेट्स कवर कर रहे हैं CHAKSHU PUBLICATION का, उसका पांचवा प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैं चार प्रैक्टिस सेट्स ऑलरेडी डाल चुका हूं, तो वो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। जो लोग करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं, पूरा वीक का करंट अफेयर्स का मैं क्विज का वीडियो बना चुका हूं, जिसमें हमने 75 प्रश्न पूरे हफ्ते के डिस्कस किए हैं, तो आप जाकर वो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पहला प्रश्न है, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, इस का हमें यहाँ पर अर्थ बताना है और इसका क्या अर्थ होता है। अपनी शर्म छिपाने के लिए व्यर्थ या बेकार में ही झुंझलाना। काठ की हांडी बार बार दही पर नहीं चलती, तो देखिए छल कपट का जो व्यवहार है वो हमेशा नहीं चलता। जैसे एक बार आपने देखा होगा, अगर लकड़ी को आप जला देंगे तो वापस पुरानी अवस्था में नहीं आ जाती, तो बार बार जो छल कपट का व्यवहार होता है वो बार बार आप नहीं कर सकते किसी के साथ। अगला, निम्नलिखित शब्दों के vilomshabd हमें बताने हैं। तो अगर बात करें पहला कृश, तो कृश शब्द का जो vilomshabd होगा वो होगा हष्ट पुष्ट। इसका मतलब होता है आपका जो कुपोषित या कमजोर। अगला अल्पज्ञ, मतलब जो कम जानता हो उसका होगा सर्वज्ञ, या इसका बहुज्ञ भी एक होता है, बहुज्ञ। कृतज्ञ आपका किसका विलोम है? कृतघ्न का। आगे खूंटी शब्द का बहुवचन बताइए, हमने पहले भी किया था। खूंटियां मैंने आपको कहा था जो इकारांत शब्द होते हैं, यानी जिनके अंत में बड़ी ई की मात्रा होती है, उसमें अंत में या लगाकर, या मतलब या के ऊपर चंद्रबिंदु लगाकर उसका बहुवचन बनता है, तो खूंटियां यहाँ पर सही होगा। अगला, निम्नलिखित अनेकार्थी शब्द का दूसरा अर्थ बताइए। अज अजन्मा, तो इसका अजन, अर्ज और अजन्मा का अर्थ क्या होता है? जिसका जन्म आपका कभी ना हुआ हो और जिसका मृत्यु कभी ना हो, अर्थात ईश्वर का ना तो जन्म होता है और ना ही मृत्यु होती है, तो इसमें क्या होगा आपका? ईश्वर जो है ये सही शब्द होगा। निम्नलिखित में कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? देखिए वर्तनी का प्रश्न आपका जरूर बनेगा। प्रतिनिधि से पहला ही जो शब्द है यही आपका सही है, प्रतिनिधि इस तरीके से ही लिखा जाता है। दोनों पे छोटी ई की मात्रा, तीन बल्कि छोटी ई की मात्रा इसमें आएंगी। निम्नलिखित वाक्यों में से कुछ में त्रुटियां हैं। त्रुटि वाले वाक्य के जिस भाग में त्रुटि हो उसके अनुरूप अक्षर 1 2 3 वाले गोले को काला करें। यदि वाक्य में कोई त्रुटि ना हो तो 4 वाले गोले को काला करें। विद्यालय में जलपान को उत्तम प्रबंध है, तो जलपान का उत्तम प्रबंध है, तो आपका बी में यहाँ पर त्रुटि है, तो आठवें का होगा बी।
मुझे रेलगाड़ी में यात्रा करना अच्छी लगती है, तो यात्रा करना अच्छा लगता है, तो इसमें किसमें त्रुटि है आपका? अच्छी नहीं, यहाँ पर अच्छा आएगा, तो सी में त्रुटि है, अच्छी लगती है। निम्नलिखित में कौन सा शब्द तत्सम है जो संस्कृत भाषा से एज इट इज आ जाते हैं? तो इसमें आप देखेंगे अग्र जो शब्द है ये तत्सम शब्द है। पर्वत की तलहटी, इसके लिए क्या शब्द यूज किया जाता है? एक शब्द तो पर्वती, पर्वत की जो तलहटी होती है उपत्यका, इसके लिए शब्द यूज किया जाता है। आप एक बार अधित्यका जरूर पढ़िएगा कि अधित्यका क्या होता है, ठीक है, ये रिवीजन के लिए आप समझ सकते हैं, इसके बारे में पढ़िएगा। कंजूसी से धन व्यय करने वाला, तो कंजूसी से धन व्यय करने वाले को क्या कहा जाता है? इसको कृपण बोला जाता है। जो मसरण है आपका ये कोमल और मुलायम के लिए यूज किया जाता है। मितव्ययी वो होता है जो बहुत सोच समझकर अपना धन खर्च करता है। अल्पव्ययी होता है कम खर्च करने वाला। उसका हृदय इतना कोमल है कि मित्र तो क्या वह अपने डैश को भी चोट नहीं पहुंचा सकता। तो आपको दिख रहा है इसमें इसका हृदय अपने शत्रु को भी चोट नहीं पहुंचा सकता। देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को डैश रहना चाहिए, तो कैसा रहना चाहिए? हमेशा। तो यहाँ पर सबसे अच्छा शब्द है उद्यत। उद्यत का अर्थ होता है आपका तत्पर। तो देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को तत्पर रहना चाहिए, ये भी अच्छा थोड़ा प्रश्न है। अरविंद शब्द का पर्यायवाची बताइए, तो अरविंद आपका कमल का पर्यायवाची है। कमल के मैंने उस दिन आपको बहुत सारे पर्यायवाची देखिए बताए थे, दो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है इंदीवर, एक है पुंडरीक। इंदीवर क्या होता है? इंदीवर बोलते हैं नील कमल को, यानी नीले रंग के कमल को, और पुंडरीक बोलते हैं आपके व्हाइट यानी सफेद कमल को। तो ये दो आप याद रख लीजिएगा। बाकी सरोज है, राजीव है, और आपका पंकज है, जलज है, कई सारे ऐसे शब्द हैं जो कमल के पर्यायवाची। आगे चलते हैं। निर्धन में कौन सी संधि है? तो निर्धन में आपको साफ दिख रहा होगा विसर्ग इसमें संधि है। क्या होगा इसका संधि विच्छेद? निहि प्लस धन। देशांतर में कौन सा समास है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लगातार ये आता रहता है। देशा, देशांतर में आपका कर्मधारय समास है। माफ कीजिए इसमें कर्मधारय समास नहीं है, इस बुक में भी गलत दिया हुआ है, मैंने इसको चेक कर लिया। इसमें देखिए आपका तत्पुरुष समास होगा, तत्पुरुष, ठीक है। देशांतर मतलब देश में अंतर, ठीक है। तो यहाँ पर में कारक चिन्ह का लोप हुआ है, इसलिए यहाँ पर तत्पुरुष समास आपका होगा, ठीक है। तो इसमें तत्पुरुष समास आप कर लीजिएगा। अठारहवां देखते हैं, अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें अर्थालंकार है। अर्थालंकार का कौन सा टाइप है? इसमें रूपक अलंकार है। रूपक अलंकार कहाँ पर होता है? जहां उपमेय को उपमान का रूप मान लिया जाता है वहां पर रूपक अलंकार होता है।
निम्नलिखित में कौन सा तद्भव शब्द है? तो इसमें से कौन सा आपका तद्भव शब्द है अगर आप देखेंगे, इष्टिका, कुपुत्र, उलूक और अमीय। तो यहाँ पर जो अमीय है ये आपका तद्भव शब्द है और किसका ये एक तरह से पर्यायवाची होता है, ये अमृत का पर्यायवाची होता है। उलूक आपका उल्लू है, कुपूत आपका कुपुत्र हो गया और इष्टिका ईंट होता है, तो ये ईंट का तत्सम रूप है इष्टिका। निम्नलिखित वाक्यों का सही चयन कीजिए। तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि और ब्रजभाषा के सूर हैं। तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि हैं और सूर ब्रजभाषी हैं। तुलसी और सूर अवधि और ब्रजभाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। तुलसी और सूर क्रमशः अवधि और ब्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। तो इसमें ऑप्शन डी जो है ये सबसे अच्छा है कि तुलसी और सूर क्रमशः अवधि और ब्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। तुलसीदास ने क्या लिखी है आपका? रामचरितमानस लिखी है। इक्कीसवां देखते हैं, जीवन और साहित्य का निकट संबंध है। तो निकट नहीं, देखिए इसमें ये वाला प्रश्न कई बार आ चुका है। तो जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध माना जाता है, ऑप्शन डी यहां पर सही होगा। बाईसवां देखते हैं, करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है? करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है। मैंने आपको दो से तीन बार बता दिए सारे रस और उनके स्थायी भाव। मैं खाना खा चुका था, इस वाक्य में कौन सा भूतकालिक भेद है? तो मैं खाना खा चुका था, इसमें पूर्ण भूतकालिक भेद है, तो पूर्ण भूत ऑप्शन डी। और देखिए पूर्ण भूत क्या होता है, क्रिया के जिस रूप में क्रिया की जो समाप्ति होती है उसके समय का बोध हमें होता है, वहां पर आपका पूर्ण भूतकाल होता है। जैसे कुछ और एग्जाम्पल इसके क्या है, तुमने मेरा घर देखा था, उसने कलम खरीदी थी, या फिर मैं सोया था, और इसी तरह मैं खाना खा चुका था, इसमें आपका पूर्ण भूत है। राजा सेवक को कंबल देता है, वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? तो इसमें पूछा है आपसे कारक कौन सा है, तो इसमें संप्रदान कारक है। इसी तरीके का प्रश्न आपका यूपी lekhpal में भी आया था, हरि मोहन को रुपए देता है, जहां पर दान दक्षिणा वगैरह का भाव होता है वहां पर संप्रदान कारक आपको देखने के लिए मिलेगा। ठठेरा शब्द का लिंग परिवर्तित कीजिए, तो यह होता है आपका ठठेरिन, ऑप्शन ए, ठीक है, ठठेरिन। अब देखते हैं पैसेज। आदिम आर्य घुमक्कड़ ही थे, यहां से वहां वे घूमते ही रहते थे, घूमते भटकते ही वे भारत पहुंचे थे। यदि घुमक्कड़ी का बाना उन्हें उन्होंने ना धारण किया होता, यदि वे एक स्थान पर ही रहते तो आज भारत में उनके वंशज ना होते। भगवान बुद्ध घुमक्कड़ थे, भगवान महावीर घुमक्कड़ थे। वर्षा ऋतु के कुछ महीनों को छोड़कर एक स्थान में रहना बुद्ध के वश में नहीं था। 35 वर्ष की आयु में उन्होंने बुद्धत्व को प्राप्त किया। 35 वर्ष से 80 वर्ष।
अस्सी वर्ष की आयु में जब उनकी मृत्यु हुई, पैंतालीस वर्ष तक वे निरंतर घूमते ही रहे। अपने आप को समाज सेवा और धर्म प्रचार में लगाए रहे। अपने शिष्यों से उन्होंने कहा था, चरत भिक्खवे चारिक हे भिक्षुओं घुमक्कड़ी करो। यद्यपि बुद्ध कभी भारत के बाहर नहीं गए, किंतु उनके शिष्यों ने उनके वचनों को सिर आंखों पर लिया और पूर्व में जापान, उत्तर में मंगोलिया, पश्चिम में मकदूनिया, दक्षिण में बाली द्वीप तक धावा मारा। श्रवण महावीर ने स्वच्छंद विचरण के लिए अपने वस्त्रों तक को त्याग दिया। दिशाओं को उन्होंने अपना अंबर बना लिया, इसलिए इनको दिगंबर भी बोला जाता है कि दिशाएं ही हैं वस्त्र जिनका। वैशाली में जन्म लिया, पावा में शरीर त्याग किया, जीवन पर्यंत घूमते रहे मानव के कल्याण के लिए, मानवों की राह प्रदर्शन के लिए। और शंकराचार्य बारह वर्ष की अवस्था में संन्यास लेकर कभी केरल, कभी मिथिला, कभी कश्मीर और कभी बद्रिकाश्रम में घूमते रहे। कन्याकुमारी से लेकर हिमालय तक समस्त भारत को अपना कर्म क्षेत्र समझा। सांस्कृतिक एकता के लिए, समन्वय के लिए, श्रुति की रक्षा के लिए शंकराचार्य के प्रयत्नों से ही वैदिक धर्म का उत्थान हो सका। अब देखते हैं इसमें प्रश्न कौन कौन से हैं। श्रुति धर्म का क्या अर्थ है? तो इसमें श्रुति धर्म का अर्थ क्या है, यहाँ पर किसकी बात की गई है? वैदिक धर्म की बात की गई है। महात्मा बुद्ध ने जब बुद्धत्व प्राप्त किया तब उनकी अवस्था कितनी थी? तो पैंतीस वर्ष की आयु में उन्होंने ये प्राप्त किया था। स्वच्छंद में कौन सी संधि है? तो स्वच्छंद में साफ दिख रहा है आपको व्यंजन संधि यहाँ पर है। तो इसमें कैसे बनेगा ये? स्व प्लस छंद। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म हुआ था पावापुरी में, सॉरी माफ कीजिए वैशाली में, और मृत्यु इनकी पावापुरी में हुई थी। जन्म इनका वैशाली में हुआ था। घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो घुमक्कड़ शब्द में अक्कड़ प्रत्यय है, ठीक है, अक्कड़, ऑप्शन सी यहां पर सही है। अब देखते हैं सामान्य बुद्धि परीक्षण के प्रश्न। इकतीसवें का ए सही है, कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। बत्तीसवें का सी सही है। तैंतीसवें का का सी होगा, तैंतीसवें का। थर्टी फोर का डी, पैंतीसवें का डी, छत्तीसवें का एक पेटी में पैंतालीस बंडल है, इसका सी। सैंतीसवां देखते हैं, इसका बी। अड़तीसवें का सी, उनतालीसवां, अगला देखते हैं चालीसवां, इसका है बी।
इकतालीसवां, इकतालीसवें का है सी। बयालीसवां सी ओ जी। तैंतालीसवां ए। चौवालीसवां वर्गाकार टुकड़े वाला, चौवालीसवें का आंसर है डी। पैंतालीसवां मिरर इमेज वाला, पैंतालीसवें का आंसर है ए। तो ये सारे आपके रीजनिंग के प्रश्न थे, इन्हें आप सॉल्व कर लीजिएगा, मैं इसको कराता नहीं हूँ। अब देखते हैं सामान्य जानकारी के प्रश्न। एक टेलीविजन का रिमोट किससे संबंधित होता है? तो टेलीविजन के रिमोट में आपकी इंफ्रारेड रेज यानी I R raise होती है, ये है आपका अवरक्त संकेतों से, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही होगा। देखिए इंफ्रारेड रेज, इससे प्रश्न बहुत बनता होगा, आपने देखा है कि जब आपसे कहता है कि gamma rays, X rays, UV rays, इसको ऑर्डर में लगाइए बढ़ते हुए तरंग दैर्ध्य के या फिर फ्रीक्वेंसी के। तो मैं आपको तरंग दैर्ध्य का बता देता हूँ, फ्रीक्वेंसी का बिल्कुल उसका उल्टा होता है। तो सबसे ज्यादा जो तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ होती है वो होती है गामा रेज की, उसके बाद होती है आपकी एक्स रेज की, ठीक है, फिर होती है आपकी यूवी रेज की, फिर होती है आपकी विजिबल रेज की, फिर होती है इंफ्रारेड रेज की, फिर होती है आपकी माइक्रोवेव्स की, और इसके बाद होता है आपका रेडियो वेव्स। तो इस तरीके का आपका देखिए तरंग दैर्ध्य का ये क्रम है, इंक्रीजिंग ऑर्डर, यानी सबसे कम आपकी गामा रेज की होगी और सबसे ज्यादा किसकी होगी, रेडियो वेव्स की होगी वेवलेंथ। अगर फ्रीक्वेंसी की बात करें तो फ्रीक्वेंसी या आवृत्ति में बिल्कुल इसका उल्टा हो जाएगा, आप पूरा इसको उल्टे क्रम में लगा दीजिएगा, वो आपका आवृत्ति का क्रम होगा। ये मैंने आपको तरंग दैर्ध्य का बता दिया। अगला देखते हैं, एक देश के आर्थिक विकास को मापने का सबसे उपयुक्त मापदंड इसमें से कौन सा है? तो अगर आपको किसी देश का इकोनॉमिक डेवलपमेंट नापना है तो सबसे अच्छा क्या होगा आपका, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो होगा आपका, ये सबसे बेहतर है मानव विकास सूचकांक, क्योंकि इसमें सारी चीजें आपकी रहती हैं। कौन इसको जारी करता है, किसके द्वारा जारी किया जाता है मानव विकास सूचकांक? यूएनडीपी यानी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है। 2024 का सूचकांक ये आ चुका है मार्च में। इंडिया की रैंक 2024 में है 134, ठीक है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो आई है उसमें भारत ने 134वां स्थान प्राप्त किया है। और रैंक वन इसमें किसकी है? स्विट्जरलैंड की रैंक इसमें पहली है। और देखिए इसमें शामिल क्या-क्या रहता है, क्यों सबसे अच्छा सूचकांक इसको मानव विकास का माना जाता है। इसमें अलग-अलग इंडिकेटर्स यूज किए जाते हैं, जैसे जीवन प्रत्याशा यानी लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, जन्म के समय आपकी जीवन प्रत्याशा कितनी है, एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग यानी कितने समय तक आप स्कूल गए हैं, इसके बाद मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग और ग्रॉस नेशनल इनकम। तो इसमें कई सारी चीजें आपकी शिक्षा और इनकम को ये इंक्लूड करता है, इसीलिए इसको अच्छा सूचकांक माना जाता है। 1990 से लगातार यह प्रकाशित किया जा रहा है अलग अलग थीम्स के अंतर्गत। चूने के पानी में क्या होता है? तो चूने के पानी में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, ऑप्शन ए। अटल बिहारी वाजपेयी भारत के पहली बार प्रधानमंत्री कब बने थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी 1996 में सबसे पहले प्रधानमंत्री बने थे, बहुत कम समय के लिए। और वह भारत के पहले ऐसे प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू के बाद जो लगातार दो टर्म के लिए इमीडिएट एकदम प्रधानमंत्री बने थे। अगला, सर्वाधिक दैनिक तापान दैनिक तापांतर किस प्राकृतिक प्रदेश में पाया जाता है? तो मतलब डे और नाइट के बीच में सबसे ज्यादा टेम्परेचर वेरिएशन आपको कहां पर मिलेगा? तो देखिए जो डिजर्ट होते हैं या मरुस्थल होते हैं वहां पर सबसे ज्यादा आपको तापांतर देखने के लिए मिलेगा। दोपहर में वहां पर बहुत ज्यादा गर्मी होती है, 50-50 डिग्री तक टेम्परेचर जाता है। रात को देखिए क्या होता है, क्योंकि वहां पर पानी का सोर्स होता नहीं, इसलिए बादल आकाश में वहां पर नहीं होते, तो रात में पृथ्वी जब अपनी अपने आप को ठंडा करती है तो बहुत तेजी से हीट वो वापस एटमॉस्फेयर में भेजती है, जिसकी वजह से रात के समय में बहुत रातें वहां पर ठंडी होती हैं। आपने देखा होगा रेगिस्तान में कहा भी जाता है कि दिन बहुत गर्म और रातें बहुत ठंडी होती हैं, क्योंकि क्लाउड कवर वहां पे बिल्कुल भी नहीं होता। क्लाउड आपको पता है वाष्पीकरण से बनते हैं, वहां पर कोई वाटर बॉडी नहीं होती, जिसकी वजह से वहां पर जो बादल वगैरह होते हैं इतना ज्यादा उनका फॉर्मेशन नहीं होता, इसलिए रातें वहां पर बहुत ठंडी होती हैं, दिन बहुत ज्यादा गर्म होते हैं। तो दैनिक तापांतर यानी डेली जो रेंज होती है वो काफी ज्यादा आपके जो मरुस्थल होते हैं वहां पर होती है। तो आपको उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश इसका सही आंसर होगा। मनुष्य की आंख में किस वस्त, किसी वस्तु की तस्वीर कहां पर बनती है? तो रेटिना पर आपके वस्तु की तस्वीर बनती है। और किस तरीके की ये तस्वीर आपकी बनती है? ये जो हमेशा प्रतिबिंब बनता है ये वास्तविक और उल्टा बनता है। ये भी आपसे प्रश्न पूछा जा चुका है, तो वास्तविक और उल्टा। इससे संबंधित मैं दो प्रश्न आपको और बता देता हूं। एक प्रश्न ये पूछा गया है कि जो हमारा रेटिना होता है आंख का, वो जो हमारा कैमरा होता है, जिस कैमरे को आप यूज करते हैं, उसके कौन से भाग से आप इसे कंपेयर कर सकते हैं? तो जो कैमरे की फिल्म होती है, ठीक है, फिल्म को आप रेटिना से कंपेयर कर सकते हैं। दूसरा, आंख के कौन से भाग में कोई भी ब्लड वेसल नहीं होता? एक बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है ऑप्शनल में यूपीपीसीएस में, पहले जब ऑब्जेक्टिव हुआ करता था उस समय की बात मैं बता रहा हूं। तो आंख का देखिए जो कॉर्निया है, यहां पर कोई भी ब्लड वेसल या ब्लड सप्लाई इसमें नहीं होती, इसको याद रखिएगा, ये प्रश्न वहां पर पूछा गया था। तो ये दो प्रश्न आपसे मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दिए, दोनों को याद रखिएगा। एक बल्ब का तंतु बना होता है, जो आपका फिलामेंट बना होता है वो बना होता है टंगस्टन से, क्योंकि टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है काफी ज्यादा होता है। तो जब बल्ब लगातार जलता है तो हीट में वो कन्वर्ट होता है, तो हीट जो है वो इसको पिघलाती नहीं है, तो एलिमेंट आपका काफी समय तक चलता है। अग्निशामक यंत्र में किस गैस का उपयोग होता है? इंपॉर्टेंट है, लगातार पूछता रहता है। तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है, जो आग को बुझाने में सहायता करती है।
उष्ण मरुस्थल महाद्वीपों के किस भाग में पाए जाते हैं? तो देखा होगा आपने जितने भी ज्यादातर आपको मरुस्थल दिखेंगे, चाहे वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट आप ले लीजिए, भारतीय उपमहाद्वीप ले लीजिए, या दुनिया का सबसे शुष्क मरुस्थल आप ले लीजिए, ये आपको कहां पर दिखाई देंगे? वेस्टर्न मार्जिन्स पर, यानी पश्चिमी क्षेत्रों में दिखाई देंगे। सबसे शुष्क मरुस्थल दुनिया का कौन सा है? यह है अटाकामा। और अटाकामा आपको साउथ अमेरिका यानी दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी सिरे पर देश है चिली, वहां पर आपको ये दिखाई देगा। तो आपको पश्चिमी क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय मरुस्थल सबसे ज्यादा दिखाई देते हैं। भारत में अगर आप देखेंगे थार मरुस्थल भी आपका नॉर्थ वेस्ट यानी उत्तर पश्चिम या पश्चिम में ही स्थित है। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने सहायक संधि की नीति का प्रादुर्भाव किया? तो इसका सहायक संधि या सब्सिडरी अलायंस से किसको जोड़ा जाता है? लॉर्ड वेलेजली को जोड़ा जाता है। सत्रह सौ अट्ठानवे से लेकर अठारह सौ पाँच तक का इनका कार्यकाल भारत में रहा था। देखिए लॉर्ड वेलेजली वैसे जो सब्सिडरी अलायंस है सबसे पहले इन्होंने इसको कॉइन नहीं किया है, इसका सबसे पहले यूज एक फ्रांसीसी जनरल था डुप्ले, जो आपने देखा होगा कार्नेटिक वार्स हमारी अंग्रेजों के साथ हुई हैं, या जो फ्रांस फ्रांस या फ्रांसीसी लोगों की कार्नेटिक वार्स हुई थी, उसमें आपको ये वाली सहायक संधि दिखाई देगी। इसमें क्या किया जाता था कि किसी रूलर के यहाँ आप अपनी आर्मी रखते थे उसके खर्चे पर। इसी तरीके की चीज लॉर्ड वेलेजली ने की और सबसे पहले लॉर्ड वेलेजली ने इसको साइन किया निजाम ऑफ हैदराबाद। तो है, सबसे पहले ये प्रश्न पूछ किया था और कब साइन किया था, जैसा मैंने आपको बताया कार्यकाल जो उनका था सत्रह सौ अट्ठानवे से स्टार्ट हुआ था, उसी साल किया गया। इसके बाद सत्रह सौ निन्यानवे में मैसूर ने इसको साइन किया, सत्रह सौ निन्यानवे में ही तंजौर ने जो तमिलनाडु में है, अठारह सौ एक में अवध ने इसको साइन किया। इस तरीके से पूरा ये ऑर्डर है, इसको याद रखिएगा। तो लॉर्ड वेलेजली से संबंधित है। स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? तो होम मिनिस्टर सबसे पहले हमारे कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। सबसे पहले कानून मंत्री कौन थे? लॉ मिनिस्टर कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सर। मौलाना आजाद जो है ये क्यों फेमस है? ये भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। ठीक है, शिक्षा मंत्री जो थे वो यही थे। और मौलाना अबुल कलाम आजाद का जो जन्मदिन है वो है ग्यारह नवंबर, और ग्यारह नवंबर को ही प्रतिवर्ष हम लोग क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाते हैं। ठीक है, ग्यारह नवंबर को इन्हीं के जन्मदिन के उपलक्ष्य में शिक्षा दिवस मनाया जाता है, नेशनल एजुकेशन डे। बात करें अगर गोविंद बल्लभ पंत की तो उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के प्रथम चीफ मिनिस्टर या प्रथम मुख्यमंत्री यही है गोविंद बल्लभ पंत सर। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक का इनका कार्यकाल रहा है। भारत की जो पहली एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, कृषि विश्वविद्यालय है, वो भी गोविंद बल्लभ पंत सर के नाम पर ही रखा गया है, Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology, जो पंतनगर उत्तराखंड में स्थित है।
और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा एक बहुत इंपॉर्टेंट उर्दू वीकली न्यूज़पेपर निकाला जाता था जिसका नाम था, वो बहुत पूछता रहता है, अल हिलाल। ये भी एग्जाम में बहुत पूछता रहता है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। आगे देख चलते हैं, निम्नलिखित में से किस फसल का गुजरात मुख्य उत्पादनकर्ताओं में से एक है? तो जो सूखे एरिया होते हैं वहां पर आपने देखा होगा जो मोटा अनाज होता है जिसको मिलेट्स बोला जाता है, बाजरा, ज्वार, ये काफी ज्यादा होता है, तो गुजरात इसका मुख्य उत्पादक है। 2023 को यूनाइटेड नेशंस ने क्या डिक्लेयर किया था? इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, यानी मोटे अनाज का वर्ष 2023 को घोषित किया था। पंजाब की एक महत्वपूर्ण नकदी फसल है जो आप मार्केट के लिए उगाते हैं उनको नकदी फसलें बोला जाता है, तो कपास जो है ये एक पंजाब की महत्वपूर्ण नकदी फसल है। डिप्थीरिया निम्नलिखित जीवाणु के कारण होता है, तो कौन से जीवाणु के कारण ये होता है, कौन सा इसका एजेंट है? तो ये बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारी है। इसके बैक्टीरिया का नाम है कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया, ठीक है, कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया। तो डिप्थीरिया आपने देखा होगा, टीका भी छोटे बच्चों को लगता है, डीपीटी का, डिप्थीरिया पर्टुसिस टेटनस। तो डीपीटी का जो टीका लगता है वो इसी बीमारी से बचाने के लिए बच्चे को लगता है, क्योंकि छोटे बच्चे इससे काफी ज्यादा इंपैक्ट होते हैं। 500 व 1000 रुपए के नोट बंद करने के लिए कौन सा उद्देश्य नहीं है? काला धन को समाप्त करना ठीक है, भ्रष्टाचार को समाप्त करना ठीक है, आर्थिक वृद्धि दर को बढ़ाने के लिए उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा उद्देश्य इसका नहीं था? तो देखिए काले धन को समाप्त करना ऐसा कोई इसका मेन उद्देश्य जो था वो आर्थिक वृद्धि दर को बढ़ाने का इसका कोई सा ऐसा उद्देश्य नहीं था, ठीक है, तो ये इसमें कोई मेन उद्देश्य नहीं था। भारत में कृषि के संबंध क्षेत्रों में से किसे शामिल नहीं किया जाता? तो फसलें उसमें आती हैं, पशुपालन के उत्पादन आते हैं, वनों से संबंधित उत्पाद ये आपके एग्रीकल्चर की अलाइड एक्टिविटीज में नहीं आते, मत्स्य पालन भी आता है, तो सी आपका इसमें शामिल नहीं होता। 1556 ईस्वी में पानीपत का द्वितीय युद्ध निम्नलिखित में से किसके बीच लड़ा गया था? तो अकबर और हेमचंद या हेमू के बीच में लड़ा गया था। अगर बात करें पहला किसके बीच में लड़ा गया था, 1526 में हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था, और इसके बाद ही भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना हो गई थी। इसके अलावा तीसरा जो लड़ा गया है वो लड़ा गया है 1761 में, वो किसके बीच में? अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच में। और इसके बाद ही आपके मराठाओं का जो पतन है वो शुरू हो गया था। इसमें बहुत बुरी तरह इनकी हार हो जाती है और एक तरह से मराठाओं का जो राइज हो रहा होता है उसको ये रोक दिया जाता है। तो 1761 में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत होती है। उन्नीस सौ उनतीस में निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था? तो पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव आपका लाहौर अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी।
इसमें कुछ और भी सेशन दिए हुए हैं, वो देख लेते हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है। अमृतसर का अधिवेशन 1919 में हुआ था। 1919 में आपको पता है बहुत इंपॉर्टेंट एक इंसिडेंट था, जलियांवाला बाग हत्याकांड। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड की भर्त्सना यहाँ पर उसको कंडेम किया गया था इसी अधिवेशन में। इसकी जो अध्यक्षता की थी वो की थी मोतीलाल नेहरू जी ने 1919 की। और यहाँ पर खिलाफत मूवमेंट जो था उसको भी थोड़ा सा बूस्ट किया गया था। बात करें कराची अधिवेशन की, कराची अधिवेशन 1931 में हुआ था, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने की थी। और इसमें कई सारे रिजोल्यूशन पास किए गए थे, प्रस्ताव पास किए गए थे, जिसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट थे। पहला तो सबसे इंपॉर्टेंट था इसमें गांधी इरविन पैक्ट, जो गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में समझौता हुआ था, जिसमें सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ने की बात की गई थी, सिर्फ उन्हें छोड़कर जो हीनस क्राइम्स में या काफी ज्यादा रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी में इन्वॉल्व थे। तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को नहीं छोड़ा गया था। बाद में 23 मार्च 1931 को उनको फांसी दे दी गई थी, जिस दिन हम शहीद दिवस मनाते हैं। तो इसमें इरविन, गांधी इरविन समझौते को एक्सेप्ट किया गया था। दूसरा, फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम का रिजोल्यूशन यहां पर रखा गया था। बात करेगा नागपुर अधिवेशन की, नागपुर अधिवेशन भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे पूछता रहता है। 1920 में यह नागपुर अधिवेशन हुआ था और इसकी जो अध्यक्षता की थी सी विजय राघवाचार्य जी ने की थी। और इसमें यह कहा गया था कि कांग्रेस को लिए एक नया कॉन्स्टिट्यूशन हमें बनाना चाहिए कि कांग्रेस किस तरीके से आगे काम करे। तो ये कुछ अधिवेशन है जो इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं। चक्रवात के केंद्र में कौन सा वायुदाब पाया जाता है? तो इस बात कर रहा है आपके चक्रवात के केंद्र की, जिसको आई ऑफ साइक्लोन बोला जाता है इंग्लिश में, आई ऑफ साइक्लोन। ये आपका इंटेंसिफाइड लो प्रेशर जोन होता है, ठीक है, यानी यहां पर बहुत निम्न दाब का केंद्र होता है। इसीलिए जो आप देखेंगे चक्रवात जो उत्तरी गोलार्ध होता है या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होता है, उसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है, जिसमें कोरियोलिस फोर्स का भी काफी बड़ा रोल होता है। तो ये आपका लो प्रेशर या इंटेंसिफाइड लो प्रेशर का केंद्र होते हैं। संसद की सदस्यता के संदर्भ में लाभ का पद शब्दावली में क्या सम्मिलित है? क्या शासन को नियुक्ति का अधिकार है? क्या पदधारक को हटाने का अधिकार शासन को है? क्या पदधारक को शासन वेतन देता है? तो इस तीन में से यह पूछा है कि किसको आपका शब्दावली में जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट बोला जाता है संविधान में, उसमें इनमें से क्या कंसीडर किया जाता है? तो क्या पदधारक को शासक वेतन देता है, शासन वेतन देता है, ये इसमें शामिल है। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की बात किसमें की गई है? संविधान के अनुच्छेद 102 में और 191 में आपके ऑफिस ऑफ प्रॉफिट या लाभ के कार्यालय की बात की गई है, तो इसको याद रखिएगा, 102 और 191। अब देखते हैं कंप्यूटर।
निम्नलिखित में से कौन सी भाषा में मान्य कीवर्ड नहीं है? तो आपका डायनामिक जो है सी भाषा का कोई कीवर्ड नहीं है। निम्न में से सी डेटा टाइप के लिए सबसे अधिक मेमोरी स्पेस की आवश्यकता पड़ती है, तो किसके लिए पड़ती है? डबल के लिए। सामान्यतः कंप्यूटर प्रोग्राम किस कोड लैंग्वेज में लिखा जाता है? तो किस कोड लैंग्वेज में लिखा जाता है? तो बाइनरी में लिखा जाता है, जिसमें जीरो और एक आपका दो अंक आते हैं। डेसिमल संख्या तंत्र का बेस कितना होता है? तो डेसिमल का मतलब ही होता है आपका दस। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसे दुनिया का पहला कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है? तो अर्पा नेट को पहला कंप्यूटर माना जाता है। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, याद कर लीजिए, बहुत पूछा जाता है। वाईफाई का पूर्ण रूप क्या है? तो इसको बोला जाता है वायरलेस फिडेलिटी, ठीक है, वायरलेस फिडेलिटी, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क संचार के लिए सबसे तेज माध्यम है? तो आपका optical fibre cable. Optical fibre cable किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन TIR, इस पर यह कार्य करता है। यह भी प्रश्न पूछा जा चुका है। तो OFC यानी optical fibre cable. Computer network बनाने के लिए न्यूनतम कितने कंप्यूटरों की आवश्यकता होती है? आपको पता है, कम से कम दो कंप्यूटर आपको चाहिए। निम्न में कौन सा नेटवर्क पर साझा नहीं किया जा सकता? तो आपका जो प्रोसेसर होता है डिवाइस का, उसको आप साझा नहीं कर सकते। बाकी क्लाउड पर आप कुछ भी शेयर कर सकते हैं। इंटरनेट पर कोई भी कंप्यूटर इससे पहचाना जाता है तो आपके आईपी एड्रेस से पहचाना जाता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस। बीसीसी का मतलब ईमेल में क्या होता है? तो बीसीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। जब एक साथ एक मेल कई सारे लोगों को भेजा भेजा जाता है या कंपनी जब भेजती है, तो अगर वो बीसीसी ऐड करती है यानी ब्लाइंड कार्बन कॉपी में डालती है, तो कोई भी एक मेल का प्राप्तकर्ता दूसरे को नहीं देख पाएगा कि किसको ये भेजा गया है, इसलिए ब्लाइंड लिखा जाता है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। उपभोक्ता के द्वारा किसी वेब पेज को वेबसाइट पर देखने के लिए उसका पता कहां पर हमें डालना पड़ता है? तो यूआरएल, ठीक है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, इस पर आपको एड्रेस डालना पड़ता है। अगला, आईएसपी का पूर्ण रूप क्या है? तो यह है आपका internet service provider, option D. अगला देखते हैं, उत्तर प्रदेश स्पेशल। उत्तर प्रदेश राज्य में यमुना एक्सप्रेसवे निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ने के लिए बनाया गया था? तो ये एक सौ पैंसठ दशमलव पांच किलोमीटर लंबा हाईवे है जो आगरा और ग्रेटर नोएडा को जोड़ता है। ठीक है, आगरा और नोएडा यहाँ पर दिया है, तो यही सबसे अच्छा इसका ऑप्शन होगा। एक बार पूछ लिया था कि कौन कौन से शहरों से होकर ये गुजरता है, तो वो बता देता हूँ। तो ये नोएडा आपका गौतम बुद्ध नगर में पड़ता है, एक ये जिला हो गया दूसरा जिला आपका आगरा होगा क्योंकि आगरा को जोड़ता है। बाकी दो जिले बीच में इसमें पड़ते हैं, मथुरा और मथुरा और अलीगढ़। इसके अलावा उत्तर प्रदेश का दूसरा जो उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा वर्तमान में एक्सप्रेसवे है वो है आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे, जो लगभग आपका 302 किलोमीटर लंबा है और ये उत्तर प्रदेश के 10 जिलों से होकर गुजरता है, जिसमें है आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर नगर, उन्नाव, हरदोई और लखनऊ। ये सारे इसमें 10 जिले हैं जिससे होकर आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे गुजरता है। अब वर्तमान में उत्तर प्रदेश में तीसरा सबसे लंबा, मतलब उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा होगा, लगभग एक हज़ार सैंतालीस किलोमीटर लंबा हाईवे बनने जा रहा है जो मेरठ से प्रयागराज को जोड़ेगा। ठीक है, सिक्स लेन हाईवे है जो भविष्य में एट लेन में भी एक्सपेंडेबल हो सकता है। तो ये वर्तमान में सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होने वाला है। उत्तर प्रदेश डैश के लिए प्रसिद्ध है, तो ये चुनार काली मिट्टी के बर्तन के लिए प्रसिद्ध है। दक्षिणी उत्तर प्रदेश का औरैया जिला मुख्य रूप से किसका उत्पादक है, तो ये specially one district one product वाली योजना से लिए गए हैं। तो जो शुद्ध देसी घी है यहाँ पर औरैया का उत्पादन काफी ज्यादा होता है, औरैया में इसका उत्पादन काफी होता है, तो उसके लिए फेमस है। गुड़ की बात करें तो गुड़ आपका अयोध्या, एक डिस्ट्रिक्ट एक उत्पाद की मैं बता रहा हूं आपको, और दूसरा मुजफ्फरनगर, यहाँ पर आपको गुड़ के उत्पादन के लिए ओडीओपी योजना में दिया गया है। बात करें हींग की, तो हींग हमारा हाथरस का, ये वन डिस्ट्रिक्ट वन उत्पाद ओडीओपी योजना के तहत इसमें कवर है। उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है, तो आपको पता है कानपुर को कहा जाता है। और कानपुर के साथ साथ आगरा में भी आपका चमड़े का काफी काम होता है। कुशीनगर बौद्ध लोगों का एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर रामभर स्तूप है। और क्यों फेमस है कुशीनगर, आपको पता है कुशीनगर में भगवान बुद्ध को महापरिनिर्वाण, यानी भगवान बुद्ध की मृत्यु यहीं पर हुई थी। कुशीनगर कौन से महाजनपद की राजधानी था, तो ये मल्ल महाजनपद की राजधानी हुआ करता था। ऐतिहासिक विक्टोरिया पार्क, जिसे अब जंग आजादी पार्क का नाम दिया गया है, कहां पर स्थित है? यह आपका मेरठ में स्थित है। चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहां शहीद हुए थे, तो 27 फरवरी 1931 को इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में इन्होंने खुद को ही गोली मार ली थी ताकि अंग्रेजों के कब्जे में ना आ पाए। हरदौल कथा विशेष रूप से डैश के लोकगीत हैं जो कि उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश में फैले हुए हैं, तो ये बुंदेलखंड क्षेत्र में होते हैं। उत्तर प्रदेश एवं बिहार का बारिश के मौसम में एक प्रिय लोकप्रिय मनोरंजन क्या है? आपका झूला। वर्षा वर्ष सॉरी 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का वृद्धि प्रतिशत क्या है? तो क्या है आपका 20.23%, बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत। हाईली पॉपुलेटेड, आपको पता है कंट्री का सबसे ज्यादा पॉपुलेशन हमारे यहाँ ही मौजूद है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जनपद कौन सा था? तो सबसे ज्यादा जो साक्षर जनपद है कौन सा है? कानपुर नगर।
वैसे तो देखिए जो मैं बताऊं आपको, अगर इस ऑप्शन के हिसाब से कानपुर नगर है, वैसे सबसे ज्यादा जीबी नगर यानी गौतम बुद्ध नगर की साक्षरता है, दूसरे पे कानपुर नगर है, तीसरा है औरैया। ठीक है, तो तीन ये टॉप के जिले हैं शिक्षा के क्षेत्र में। और उत्तर प्रदेश की बात करें अगर तो टोटल साक्षरता दर उत्तर प्रदेश की कितनी है? 67.70%। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प निम्नलिखित में से कौन है? तो पलाश आपको पता होगा, जिसका साइंटिफिक नेम क्या है? ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। इसको एक नाम से और जाना जाता है फायर ऑफ द फॉरेस्ट. इसको जंगल की आग के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसके बहुत डार्क रेड या लाल कलर के फूल होते हैं। जब ये खिलते हैं तो ऐसा लगता है पूरे जंगल में रेड कलर की पूरी फ्लेम या लपटें फैल गई हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु कौन सा है? तो स्वाम्प डियर या बारासिंगा उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है। राजकीय पक्षी कौन सा है आपका? सारा सामारा राजकीय पक्षी है। इसका साइंटिफिक नेम क्या है? Grus G R U S antigone. Uttar Pradesh सरकार द्वारा कन्या विद्याधन योजना के अंतर्गत कितने प्रोत्साहन राशि दी जाती है? तो इंटर पास छात्राओं को तीस हजार रुपए दिए जाते हैं। अगला प्रश्न आपका वही है, कितने रुपए दिए जाते हैं? तो आपके बारहवीं कक्षा के बाद तीस हजार रुपए दिए जाते हैं। बीएचयू किस शहर में स्थित है? तो एशिया का सबसे बड़ा रेजिडेंट यूनिवर्सिटी या आवासीय विश्वविद्यालय इसको माना जाता है, वाराणसी में स्थित है। अगला प्रश्न है, स्थापना कब हुई थी? तो 1916 में इसकी स्थापना की गई थी मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा। ठीक है, तो यही हमारे सारे प्रश्न थे जो हमने इस प्रैक्टिस सेट में डिस्कस किए। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा और एक्स्ट्रा फैक्ट जो मैंने आपको बताया वो आपको पसंद आए होंगे। अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.